हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताऊंगी कि प्लांट में पिंचिंग क्यों जरूरी होती है हमें अपने प्लांट को पिंच क्यों करना चाहिए तो यह बात बताने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूं कि प्लांट में पिंचिंग बहुत जादा जरूरी है अब आप नहीं है एकदम यूजलेस है आप इसको बनने देंगे क्या होगा यह आपकी प्लांट की ग्रोथ को यहीं के यहीं रोग देगा इसके आगे ना इसमें लीव जाएंगी ना कोई अच्छा फ्लावर आएगा फूटिंग दोसमें होती नहीं तो मैं आपको यहीं पताना चाहती हूँ मुझे पता है कि जो लोग प्लांट से प्यार करते हैं उनको पिंचिंग करने में थोड़ा सा दर्द होता है मुझे भी होता है मुझे भी दूफ होता है कि मैं प्ले प्लांट के को पिंच कर रही हूं नेल से बट ट्रस्ट मी आप मानेंगे नहीं जब आप यहां से उसका जो वेस्ट जो फ्लावर निकल रहा है जो उसकी ग्रोथ को यहीं पर ही रोग देता है जब आप इसको यहां से पिंच करते हैं तो यहां से दो स्टेम निकलती हैं दो लीव्स निकलती हैं यह जो लीव्स वाल अपनाटे यहां से दो लीव्स निकलेंगी आप यहां से और आप खुद ही देखिएगा कि यहां से दो लीफ इकटा निकलती है अब यह आपके हाथ में कि आप इस लावर को रखके इसकी ग्रोथ को यहीं पर ही रोग देना चाहते हैं या इसको पिंच करके यहां से दो स्टैम या दो लीफ निकालना चाहते हैं अब आप देखिए यह मेरे फ्लांट का यह एक वेस्ट पत्ता था यह थोड़ी दिन में एक दिन फीर फटा हों मैंने उसको यह जड़के गिर ही जाना थे तो मैंने इसको ही पिंच निकाला था अब यहां से एक पता ही तो हट ही जाना है, मैं नहीं हटाओंगे तब भी हट जाएगा बट इसको मैंने ऐसे नहीं हटा है, इसको पिंच कर गटा है अब यह, जैसे यहां से ही हटा है, यहां से 2 leaves अपने आप ही निकल जाएंगी ये ऐसा है जैसे हम लोग medicine लेते हैं आपने बच्चे को medicine देते हैं medicine as сторону की कड़ भी होती है बट वह बहुत जारदा जरूरी है हमारे लिए हमारे बच्चों के लिए जिनसे हम प्यार करते हैं जैसी medicine लेते हैं तब ही हम लोग अपने आपको ठीक सोस्त महसूस करते हैं